PAKISTAN AFFAIRS LECTURE SERIES में आज हमारा नाइन्थ लेक्चर है khilafat movement पे। Historical background. हम जब भी css में या PMS में कोई हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हैं तो हमने उसका Historical background मस्ट देना होता है। khilafat movement के Historical background में दो इवेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, एक वर्ल्ड वॉर वन और एक lacknow Pact। Lacknow Pact को हम lecture 8 में, जो हमारा इससे पहले का लेक्चर था, उसमें हम इसको डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। वर्ल्ड वॉर वन के कुछ की पॉइंट्स डिस्कस करते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको इस वॉर के बारे में ज़्यादा नहीं पता। 28 जुलाई 1914 को वर्ल्ड वॉर वन, जिसको पहली जंग अज़ीम भी कहते हैं, वो स्टार्ट हुई और चार साल तक ये वॉर रही, यानी 1918 में ये वॉर ख़त्म हो गई। अब ये वॉर स्टार्ट कैसे हुई? ऑस्ट्रियो हंगरिया में के जो रूलर्स थे वो ऑस्ट्रियो हंगरिया के साथ साथ बाल्कन स्टेट्स को भी रूल करते थे। बाल्कन स्टेट्स जो है वो बेसिकली साउथ ईस्ट यूरोप में है। ये ग्यारह स्टेट्स हैं जिनमें अल्बानिया, रोमानिया, सर्बिया, बॉस्निया ये कंट्रीज़ आती हैं और ये कंट्रीज़ चाहती थी कि वो ऑस्ट्रियो हंगरिया के रूलर के इन्फ्लुएंस से बाहर निकले। लिहाजा उस वक्त जो ऑस्ट्रियो हंगरिया के रूलर जो बनने वाले थे या नए रूलर मुंतखब हुए थे, उनको कहा जाता है आर्चडुक फ्रांज़ फर्डिनेंड। उनको और उनकी वाइफ सोफिया को कत्ल किया गया था और ऑस्ट्रियो हंगरिया ने इस कत्ल का इल्ज़ाम सर्बिया पे लगा दिया, जो एक बाल्कन स्टेट था, और इस वजह से उन्होंने सर्बिया पे वॉर डिक्लेयर कर दी। इस वॉर के साथ ही पहले जंग अज़ीम यानी वर्ल्ड वॉर वन का भी आगाज़ हो गया और बाकी कंट्रीज़ ने भी इस वॉर में शामिल हो गई थी। अब बाकी कंट्रीज़ क्यों शामिल शामिल हुई थी? ये जो लड़ाई थी ये तो बेसिकली ऑस्ट्रिया हंगरी और सर्बिया के बीच में थी, तो बाकी कंट्रीज़ इसलिए इनके साथ मिली थी कि उस वक्त वर्ल्ड में एक पॉलिसी थी और ये यानी पैक्ट होता था मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के बीच में कि अगर कोई इस तरह वॉर स्टार्ट हुई तो वो कंट्रीज़ मिल के उस वॉर में एक दूसरे का साथ देंगी और जो मुखालिफ कंट्रीज़ हैं उनके अगेंस्ट जो है वो वॉर करेंगी। इसी पैक्ट की वजह से दो साइड्स बनी, एक साइड को हम कहते हैं एलीज़ और एक को हम कहते हैं सेंट्रल पावर्स। अब देखते हैं कि एलीज़ में कौन कौन थे, तो Great Britain, France, Belgium, Russia और एंड में अमेरिका भी शामिल हो गया था इनमें। और जो बाल्कन स्टेट्स थे ये तो एलीज़ के साइड पे थे और ये इनके अपोजिशन में जो थे वो सेंट्रल पावर थे। सेंट्रल पावर में ऑस्ट्रियो हंगरिया जिन्होंने बाल्कन स्टेट सर्बिया पे वॉर डिक्लेयर किया था, इनके साथ जर्मनी भी मिल गया था, बल्गेरिया भी और टर्की भी। तो ये वो दो साइड्स थे जिन्होंने पहली जंग अज़ीम का आगाज़ किया था।
फिर ये वर्ल्ड वॉर वन कब ख़त्म हुई? जब जर्मनी ने एक एग्रीमेंट साइन किया और वो एक वो एग्रीमेंट किस बेस पे था? उस एग्रीमेंट को हम आर्मिस्टिस कहते हैं और उस एग्रीमेंट के नतीजे में जर्मनी ने कहा था कि वो दोबारा से कभी भी ऐसी कोई वॉर जो है वो उसका आगाज़ नहीं करेगा। इस फोर ईयर लॉन्ग वॉर के नतीजे में जो एलिस थे वो विनर्स थे, वो जीत चुके थे। और एलिस ने जीतने के बाद क्या किया, अब यहाँ से इसका इंट्रोडक्शन स्टार्ट होता है। जब वर्ल्ड वॉर वन में जर्मनी को शिकस्त हुई और उसने आर्मिस्टिस एग्रीमेंट को साइन किया तो जो एलिस थी, जो उस वक्त के विनर्स थे यानी इंग्लैंड, फ्रांस और रशिया, इन्होंने डिसाइड किया कि वो सेंट्रल पावर को, ख़ासकर वो जर्मनी को और टर्की को और बाकी जो इनके सेंट्रल पावर में थे, जो कंट्रीज़ इनके साथ मिल के इस वॉर में शामिल थी, उनको पनिशमेंट के तौर पर डिवीज़न करेंगे, उनको पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। और पार्ट्स में डिवाइड करने का मेन मकसद था कि उनको वीक कर देंगे ताकि दोबारा से कभी कोई इस तरह की जंग का वो आगाज़ ना कर सके। अब उनमें उन्होंने जर्मनी को भी ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी में कन्वर्ट कर दिया था। एक हिस्सा जो है वो यूके के पास आ गया था और एक हिस्सा फ्रांस के अंडर आ गया था। इसी तरह उन्होंने टर्की के भी हिस्से कर दिए थे। न सिर्फ ये बल्कि उन्होंने जो खिलाफत है ऑटोमन एम्पायर में जो खिलाफत है उसको भी उन्होंने एबॉलिश करने का ऐलान कर दिया था। और वो टर्की को उस वक्त कहते थे the sick man of Europe, यानी एक वो एम्पायर जिसने इतना लंबा अरसा यूरोप के एक बड़े हिस्से पे अपने रूलिंग की थी, उसको वो अब सिक मैन ऑफ यूरोप कहते थे। यानी उनके ख्याल से कि अब जो है वो टर्की का यूरोप में पर जो है रूलिंग ख़त्म हो जानी चाहिए। और इसके जो है उन्होंने हिस्से कर दिए थे, बहुत सारे जो पार्ट्स थे वो टर्की से उन्होंने अलग कर दिए थे उसको वीक करने के लिए। अब यहाँ से क्या हुआ कि जो सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स थे वो क्योंकि अपने खलीफा के लिए उनके दिलों में बहुत रिस्पेक्ट थी और वो अपने खलीफा की ह्यूमिलिएशन यानी उनकी बेइज्जती किसी तौर पर भी बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, लिहाजा उन्होंने सब कॉन्टिनेंट में इस मूवमेंट का आगाज़ किया। और इस ये मूवमेंट बेसिकली थी एक तो खिलाफत इंस्टीट्यूशन को सेव करने के लिए, दूसरा अपनी होली प्लेसेस की हिफाजत करने के लिए। और इस मूवमेंट को हम कहते हैं khilafat movement, क्योंकि ये मूवमेंट बेसिकली चलाई ही खिलाफत इंस्टीट्यूशन को प्रोटेक्शन के लिए थी। अब बात करते हैं खिलाफत इंस्टीट्यूशन क्या है।
खिलाफत जो है वो मुस्लिम इंस्टीट्यूशन है और इसका आगाज़ कब हुआ था? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो है पहले खलीफा यानी उनके जो फॉलोअर्स थे उन्होंने ही खिलाफत का आगाज़ किया था और हमारे पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे। वहाँ से खिलाफत का आगाज़ हुआ और 1924 तक ये इंस्टीट्यूशन रहा। 1924 के बाद फिर मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क जो कि उस वक्त टर्की के जो
आर्मी थी, उनके जनरल थे, उन्होंने फिर खिलाफत को ख़त्म कर दिया था। वर्ल्ड वॉर वन में सुल्तान अब्दुल मजीद जो थे वो खलीफा थे और पूरे दुनिया के मुसलमान जो है उनकी बहुत इज़्ज़त करते थे, उनको अपना खलीफा मानते थे। लिहाजा उन्होंने इस बेसिस पे जो इंडियन सब सब कॉन्टिनेंट के जो मुस्लिम्स थे उन्होंने ये मूवमेंट स्टार्ट की अपने खलीफा के लिए और उनकी हिफाजत के लिए और खिलाफत इंस्टीट्यूशन के लिए। अब हम Causes of Khilafat Movement को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले कॉज है faith of Khilafat. Faith of Khilafat क्या था कि वर्ल्ड वॉर वन में जर्मनी ने, टर्की ने जो है जर्मनी का साथ दिया था और वो ब्रिटिश के ख़िलाफ़ इस वॉर में आ गए थे और जो मुस्लिम्स थे वो भी टर्की के साथ थे, उनकी सिंपैथीज़ भी टर्किश लोगों के साथ थी, टर्की आर्मी के साथ थी, क्योंकि ये जो था सल्तनत उस्मानिया या जो तुर्की था ये हब था एक तरह का। यहाँ पे खिलाफत इंस्टीट्यूशन थी, यहाँ पे उनका खलीफा था, लिहाजा वो तुर्की के साथ थे। अब मुस्लिम्स को इनके हॉस्टिलिटी को न्यूट्रलाइज़ करने के लिए ब्रिटिश को ये डर था कि जैसे world war of independence eighteen fifty seven में मुस्लिम्स उठे थे ब्रिटिश के अगेंस्ट, कहीं दोबारा से ऐसा ना हो जाए, तो मुस्लिम को न्यूट्रलाइज़ रखने के लिए उन्होंने एक प्रॉमिस किया कि वो इस वॉर में उनके खलीफा को कुछ भी नहीं कहेंगे, यानी जो इंस्टीट्यूशन ऑफ खिलाफत है या जो उनके खलीफा हैं वो बिल्कुल प्रोटेक्टेड हैं। लेकिन जब ये वॉर ख़त्म हुई और ब्रिटिश फाइनली जीत गए तो इसके बाद जो उन्होंने प्रोमिसेस किए थे वो इन उससे बिल्कुल हट गए थे। Prevailing conditions of Muslim world. अब हम देखते हैं कि उस वक्त बाकी दुनिया में मुसलमानों का क्या हाल था। तो बाकी दुनिया में भी मुसलमान बहुत बुरी हालत में थे, क्योंकि जो यूरोपियन पावर्स थे वो एक एक करके मुस्लिम लैंड में घुस रहे थे, मुस्लिम टेरिटरीज़ में घुस रहे थे और वहाँ पे कब्ज़ा कर रहे थे और मुसलमान जो है वो हेल्पलेसली ये तमाम चीज़ें देख रहे थे। फिर अफ़गानिस्तान की सिचुएशन पे बात करें तो अफ़गानिस्तान में यूके और रशिया के बीच में अक्सर लड़ाई होती थी कि इस कंट्री पे किसका राज होगा। तो उस वक्त वर्ल्ड वॉर वन के दौरान जो है वो यूके जो है उसका इन्फ्लुएंस अफ़गानिस्तान में ज़्यादा था। न सिर्फ ये बल्कि मुस्लिम नॉर्थ अफ्रीकन जो थे वहाँ पे भी यूरोपियन रूल आ गया था और उस पर भी मुसलमानों ने बहुत रिएक्ट किया था। इसके अलावा सितंबर 1911 में ट्राइपोली जो कि ऑटोमन एम्पायर सल्तनत उस्मानिया का एक हिस्सा था, उस हिस्से पे इटली ने अटैक कर दिया था और उसके साथ ही अगले साल जो बाल्कन स्टेट्स थी उन्होंने भी सल्तनत उस्मानिया पे वॉर डिक्लेयर की थी और वो बाल्कन स्टेट जो थे वो 1913 में सल्तनत उस्मानिया से अलग हो गए थे, तुर्की से अलग हो गए थे और कहा जाता है कि इसमें ब्रिटिश का बहुत बड़ा हाथ था।
अब जनरल इम्प्रेशन अमंग मुस्लिम्स, यानी ये जो कुछ हो रहा था मुसलमानों के साथ और मुसलमानों के खलीफा के साथ, इसने मुसलमानों के जहनों में एक बात डाल दी थी और वो ये थी कि the Western powers were waging a war against Islam throughout the world to rob its territory and influence. यानी उनको ये लग गया था कि ये बेसिकली वॉर जो है वो इस्लाम के अगेंस्ट है। ये जो यूरोपियन या वेस्टर्न पावर्स हैं, ये बेसिकली ये जो मुस्लिम कंट्रीज़ पे बैक टू बैक वो वॉर कर रहे हैं या उनको कब्ज़े में ले रहे हैं, तो ये इस्लाम के ख़िलाफ़ इन्होंने एक जंग शुरू की हुई है, ये हमारी टेरिटरीज़ में घुस के अपना इन्फ्लुएंस जमाना चाहते हैं। तो ये भी एक रीज़न बना इस मूवमेंट को स्टार्ट करने का। फिर absence of any Muslim sovereign की बात करते हैं, तो क्योंकि उस मुसलमान जो थे उनके पास कोई ऐसे सॉवरन रूलर नहीं था, तो उस वक्त मुसलमान जो तुर्की के सुल्तान थे उनको ही अपना खलीफा मानते थे, उनको ही अपना सॉवरन रूलर मानते थे, लिहाजा उनकी हिफाजत जो थी वो मुसलमानों पर फ़र्ज़ हो गई थी। Blow to the existence of Islam, यानी मुसलमानों को ये लग गया था कि they felt that any misadventure with this empire will certainly be a great blow to the existence of Islam. यानी क्योंकि वो तुर्की को अपना हब मानते थे, सेंटर मानते थे, जहाँ पे उनका खलीफा रहता था, जहाँ पे उनकी खिलाफत थी, तो उनके अकॉर्डिंग अगर वो सल्तनत उस्मानिया की हिफाजत ना कर सके तो ये एक किस्म का इस्लाम के लिए भी ख़तरा है कि उनका जो सेंटर है, जो उनका खिलाफत इंस्टीट्यूशन है, अगर वे वो एबॉलिश हो गया, वो ख़त्म हो गया, तो ये इस्लाम के लिए बहुत बड़ा ख़तरा है। फिर कुछ एक्ट्स आए थे, रॉलेट एक्ट और जालियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ था। इस इंसिडेंट ने भी जो ब्रिटिश थे उनके अगेंस्ट जो है वो हॉस्टिलिटी बढ़ा दी थी। अब वन बाय वन इन एक्ट्स को पढ़ते हैं। रॉलेट एक्ट क्या था? बेसिकली 1919 में ये एक्ट हुआ था, यानी वर्ल्ड वॉर वन जो है वो ख़त्म हो चुकी थी। ये एक्ट पास किया था ब्रिटिशर्स ने और लेजिस्लेटिव काउंसिल जो था ब्रिटिशर का, उन्होंने ये एक्ट पास किया था। इस एक्ट को पास करने वाले जस्टिस रॉलेट थे। उन्होंने कमेटी बनाई थी 1918 में और उस कमेटी ने ये एक्ट पास किया था। अब इस एक्ट के मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि ब्रिटिशर्स को ये डर था कि जिस तरह वर्ल्ड वॉर जो war of independence हुआ 1857 में और सब कॉन्टिनेंट के जो हिंदू और मुस्लिम्स थे वो ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट एक हो गए थे, उन्होंने प्रोटेस्ट स्टार्ट किए थे। कहीं दोबारा से सब कॉन्टिनेंट में ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट ये प्रोटेस्ट स्टार्ट ना हो, क्योंकि वो अभी एक वॉर के फेस से गुजरे थे, लिहाजा वो इसके बाद कोई प्रोटेस्ट अफोर्ड नहीं कर सकते थे। तो उन्होंने उस वक्त सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों को।
एक तरह से पूरे सब कॉन्टिनेंट के इंडियंस को सप्रेस करने के लिए ये एक्ट पास किया था। और इस एक्ट के अकॉर्डिंग अगर कोई भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाएगा, उनकी पॉलिसीज़ के अगेंस्ट जाएगा या प्रोटेस्ट करेगा तो बग़ैर ट्रायल की ही उसको सज़ा दी जाएगी और सज़ा के तौर पर उसको दो साल तक प्रिजन में बंद कर दिया जाएगा। इसको हम बेसिकली कहते हैं रॉलेट एक्ट फरवरी 1919। अब जालियांवाला बाग अप्रैल 1919 में हुआ था, यानी रॉलेट एक्ट के कुछ मंथ्स बाद। अब ये इंसिडेंट क्या था बेसिकली कि जब ये रॉलेट एक्ट आया तो आ, क्योंकि पहले जब वर्ल्ड वॉर वन स्टार्ट हुई थी तो कांग्रेस को भी ये लग रहा था और सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स को भी कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो इस वॉर में हार रहे हैं। लेकिन अमेरिका के इस वॉर में आते साथ ही पूरा पल्ला बदल गया और सेंट्रल पावर्स जो उस वक्त लीडिंग रोल में थे, जो जीत रहे थे, वो हार गए और एलीज जो हैं वो जीत गए। अब यहाँ पे क्या था कि जो इन सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स थे या हिंदूज़ थे, ये दोनों ही जो थे ये प्रोटेस्ट में आ गए थे गवर्नमेंट के अगेंस्ट और उस प्रोटेस्ट में कोई दस हज़ार तक डिमॉन्स्ट्रेटर थे जिन्होंने ये प्रोटेस्ट स्टार्ट किया था। प्रोटेस्ट का आगाज़ इन्होंने किया था थर्टीन अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन को अमृतसर पंजाब डिस्ट्रिक्ट से स्टार्ट हुआ और करते करते ये जालियांवाला बाग तक पहुंचा। This is also a place in India. और जब ये प्रोटेस्ट वहाँ तक पहुंचा तो इन क्योंकि इन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया था एक तरह से और परमिशन नहीं थी किसी तरह से भी प्रोटेस्ट की, लेकिन जब ये लोग आए तो उन्होंने इन ट्रूप्स ने जो है इन पर फायरिंग स्टार्ट कर दी और इन ट्रूप्स को कमांड कर रहे थे ब्रिगेडियर जनरल डायर और इसकी वजह से तकरीबन 379 तक लोग मर गए थे और 1200 तक ज़ख्मी हो गए थे। अब इससे क्या हुआ कि जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स है उसने बजाय इस एक्ट को कंडेम्ड करने की जो ब्रिगेडियर जनरल डायर हैं उनको इन्होंने शाबाशी दी कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है कि वो जो प्रोटेस्टर्स थे उनको मार दिया। अब इसकी वजह से सब कॉन्टिनेंट के जो इंडियंस थे, हिंदू और मुस्लिम दोनों, वो और भी ज़्यादा ब्रिटिशर के अगेंस्ट हो गए थे और ज़्यादा हॉस्टाइल हो गए थे। ट्रीटी ऑफ सेवरा, अब ये ट्रीटी क्या थी बेसिकली ये भी वही कि जो टर्किश होमलैंड है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाए, ऑटोमन एम्पायर को ख़त्म किया जाए, खिलाफत को ख़त्म किया जाए। और यहाँ पे क्या था कि खलीफा जो था वो मुसलमानों के लिए एक पावर सिंबल भी माना जाता था। और इस ट्रीटी के नतीजे में उन्होंने क्या किया कि जो तुर्की है उसके बहुत सारे हिस्से यानी सीरिया, इराक, जॉर्डन, इसको भी तुर्की से अलग कर दिया था और अरमानिया को भी एक नया स्टेट बना दिया था, एनातोलिया को, समारना को, इसको भी ग्रीस के हवाले कर दिया था। अब ये सारी चीज़ें जो है वो मुस्लिम्स देख रहे थे कि किस तरह से आ, उनके जो तुर्की था जिसने एक लंबे अरसे तक आधे से ज़्यादा बल्कि पूरे यूरोप पे ही उसका राज था, उसको किस तरह से ये टुकड़ों में तकसीम कर रहे हैं और उसको वीक कर रहे हैं। ये इस वजह से जो अली ब्रदर्स हैं, मौलाना मोहम्मद अली जौहर और मौलाना शौकत अली जौहर, इन दो भाइयों ने इस मूवमेंट का आगाज़ किया क्योंकि वो जो है वो तुर्की को भी बचाना चाहते थे, वो अपने होली प्लेसेस को भी और वो खिलाफत इंस्टीट्यूशन को भी बचाना चाहते थे। इस तरह से जो है वो khilafat movement का आगाज़ हो गया। अब जब आगाज़ हुआ तो ऑब्जेक्टिव क्या थे? ऑब्जेक्टिव ऑफ khilafat movement में एक तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि ये कंट्री वाइड मूवमेंट थी और पहली दफ़ा ऐसा हुआ था कि तमाम कंट्री के जो मुस्लिम्स हैं वो उन्होंने मिल के कोई मूवमेंट स्टार्ट की थी और इस मूवमेंट के जो ऑब्जेक्टिव थे वो बिल्कुल क्लियर थे, यानी इंस्टीट्यूशन ऑफ खिलाफत को प्रिजर्व करना, ऑटोमन एम्पायर की हिफाजत करना, होली प्लेसेस की हिफाजत करना जो सऊदी अरब में थे। अब इस khilafat movement से पहले यानी मार्च 1920 में मौलाना मोहम्मद अली जौहर जो है वो उस वक्त ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर लॉयड जॉर्ज से मिले और उनको अपने प्रॉमिस याद दिलाए जो उन्होंने किए थे वॉर के दौरान कि वो खिलाफत को कुछ नहीं कहेंगे, खिलाफत इंस्टीट्यूशन को या फिर वो उनके जो होली प्लेसेस हैं वो उनको कुछ नहीं कहेंगे। लेकिन इसके जवाब में उनका रिप्लाई था कि Turkey will get the justice as the Germany has received, यानी जो कुछ जर्मनी को जिस तरह से पनिश किया गया है वही इंसाफ वो टर्की के साथ भी करेंगे। यानी तुर्की ने भी इस वॉर में जर्मनी का साथ दिया था तो अब तुर्की के साथ भी वही होगा जो जर्मनी के साथ हुआ था। ये डेलीगेशन वापस आई और बहुत डिसअपॉइंट थी प्राइम मिनिस्टर के रिप्लाई से, और जब वो वापस आए तो अब उनके पास और कोई रीज़न या और कोई रास्ता बाकी नहीं था सिवाय इसके कि वो फुल फ्लेज मूवमेंट स्टार्ट कर दें। गांधी एंड खिलाफत। अब वर्ल्ड वॉर वन के दौरान ही lacknow Pact हुआ था और जिसको हम यूनिक पैक्ट कहते हैं क्योंकि पहली बार हिंदू मुस्लिम के बीच में यूनिटी आई थी और इसी जो स्पिरिट था हिंदू मुस्लिम यूनिटी का ये दोबारा से रिवाइव्ड हुआ और हिंदुओं ने भी मुसलमानों को सपोर्ट देना की पेशकश की कि वो इस मूवमेंट में मुसलमानों के साथ है। मुसलमान ये देख के बड़े खुश हुए कि हिंदूज जो हैं वो khilafat movement में मुसलमानों को सपोर्ट कर रहे हैं और गांधी की लीडरशिप में हिंदू जो थे वो भी मिल गए थे। अब आगे डिस्कस करेंगे कि बेसिक रीज़न क्या था हिंदुओं का khilafat movement में साथ आना। अब गांधी जो थे उनके बारे में कहा जाता है कि वो बहुत ही तेज़ किस्म के, शातिर किस्म के पॉलिटिशियन थे और उनको खिलाफत से कोई लेना देना नहीं था। वो सिर्फ khilafat movement में मुसलमानों का साथ इसलिए दे रहे थे क्योंकि वो एक बड़ी।
मूवमेंट चाहते थे, ऐसी मूवमेंट जिसमें वो सेल्फ़ रूल जो वो चाहते थे स्वराज मूवमेंट, उसको ब्रिटिशर पे प्रेशर डालना चाहते थे कि वो किसी तरह से सब कॉन्टिनेंट से निकल जाए और सब कॉन्टिनेंट का जो रूल है वो गांधी के हवाले कर दे, वो कांग्रेस के हवाले कर दे। और ये चीज़ वो अकेले नहीं कर सकते थे, लिहाजा उन्होंने इस बात का फ़ायदा उठाया कि मुसलमान पहले से ही गलियों में निकले हुए हैं, पहले से ही प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लिहाजा हम भी इनके साथ मिल जाते हैं, इस तरह हमारी मूवमेंट को भी सपोर्ट मिलेगी और एक बड़े पैमाने पे एक मूवमेंट होगी और हम ब्रिटिशर पे जो है वो अंग्रेज़ों पे जो है इस तरह से प्रेशर डाल के उनको सब कॉन्टिनेंट से भगा देंगे। तो लिहाजा इसके पीछे ये रीज़न थी, उनको खिलाफत की वजह से वो मुसलमानों को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे थे। अब जब गांधी ने khilafat movement में आए तो उन्होंने कहा कि मैं नॉन वायलेंस पॉलिसी पे आ, को इम्प्लीमेंट करूँगा, वही पॉलिसी जो उन्होंने साउथ अफ्रीका में भी अप्लाई की। और बज़ाहिर वो कहते थे हम कि वो नॉन वायलेंस मूवमेंट है, यानी वो जो प्रोटेस्ट करेंगे उसमें किसी तरह का भी वायलेंस नहीं होगा। लॉन्चिंग ऑफ द मूवमेंट, बाकायदा तौर पे इस मूवमेंट का आगाज़ हुआ कि बाइकआउट होने लगा ब्रिटिश गुड्स का, ब्रिटिश इंस्टीट्यूशन का। इसके अलावा नॉन कॉपरेशन मूवमेंट स्टार्ट हुई और गवर्नमेंट सर्विसेज से रिज़ाइन दे दिया जो ब्रिटिश इंडियंस, जो सब कॉन्टिनेंट के इंडियंस थे उन्होंने, और जो टाइटल्स उनको मिले थे अंग्रेज़ों की तरफ से वो भी उन्होंने वापस कर दिए। बाइकआउट किया कोर्ट ऑफ लॉ का, कॉलेजेस और स्कूलों से वो उन्होंने वॉकआउट किया। और इससे पहले जो रिफॉर्म्स हुए थे 1919 में, वर्ल्ड वॉर वन के ख़त्म होने के साथ ही रिफॉर्म्स लाए गए थे, उन रिफॉर्म्स के अकॉर्डिंग सब कॉन्टिनेंट में इलेक्शन किए जाएंगे। लेकिन इस मूवमेंट के नतीजे में उन्होंने कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ने ही इलेक्शन में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया था। और इसके अलावा ही मुसलमानों ने, क्योंकि वो देख रहे थे कि हिंदू उनके साथ हैं इस चीज़ में, लेकिन ये तमाम बाइकआउट और ये सारी चीज़ें असल में गांधी के फेवर में जा रही थी, क्योंकि उनका जो वो स्वराज मूवमेंट था उसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रही थी। फिर उन्होंने फ़ॉरेन गुड्स को भी रिजेक्ट कर दिया और इसके अलावा इन्होंने सिविलियन ड्रेस को जो है कि अब हम अपने ही सब कॉन्टिनेंट के लोगों के बनाए हुए लोकल क्लोथ्स और लोकल ड्रेसेस को उन्होंने सपोर्ट करना शुरू कर दिया और इम्पोर्टेड तमाम चीज़ों को उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। अब ये इसको वो इंडियन फ्रीडम भी कहते थे और इसके लिए उन्होंने सिंबल रखा चरखा, यानी वो जो स्पाइनिंग व्हील होता है वो उन्होंने सिंबल रखा कि वो इंडियन फ्रीडम के लिए लड़ रहे हैं। तो बेसिकली मुसलमान जो थे वो बाहर निकले थे, उनका प्रोटेस्ट था अपने खलीफा के लिए, अपने खलीफा की हिफाजत के लिए। और जो हिंदूस थे उनका जो मेन था वो इंडियन फ्रीडम था कि किसी तरह से वो ब्रिटिशर को इंडिया से भगा सके, और उस फ्रीडम के लिए उन्होंने चरखा या स्पाइनिंग व्हील जो था वो अपना सिंबल रखा था। अब वहाँ सब कॉन्टिनेंट के जो उलमा थे।
उनका भी यहाँ पे बहुत रोल है, क्योंकि उन्होंने ये फ़तवा दे दिया था कि ब्रिटिश क्योंकि उनके खलीफा को नुकसान दे रहे हैं, उनकी खिलाफत को अबॉलिश कर रहे हैं, लिहाजा ब्रिटिश के अंडर अब काम करना जो है वो अन इस्लामिक है। और यूँ अली ब्रदर ने एजुकेशनल बाइकआउट भी कर लिया। अब इन फ़तवों के बाद हिजरत मूवमेंट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मौलाना अब्दुल कलाम और मौलाना अब्दुल बारी ये दो लीडर्स थे जिन्होंने फ़तवा दिया कि जो इंडिया है यानी जो सब कॉन्टिनेंट है, दिस इज़ दारुल हर्ब यानी होम फॉर वॉर, और ये अब मुसलमानों के रहने की जगह नहीं है। इस्लाम जो है वो यहाँ पे मुसलमानों का जो रिलीजन है वो ख़तरे में है, लिहाजा मुसलमानों को यहाँ से हिजरत कर लेनी चाहिए। इसको हम कहते हैं हिजरत मूवमेंट। और इस मूवमेंट के नतीजे में अठारह हज़ार तक मुस्लिम्स जो थे इन्होंने अपनी तमाम जो सब कॉन्टिनेंट में उनके घर बार थे वो छोड़कर हिजरत की अफ़गानिस्तान की तरफ। अब जो अफ़गान गवर्नमेंट थी स्टार्ट में तो उन्होंने मुस्लिम्स को, क्योंकि वो मुसलमान भाई थे उनके, उनको वेलकम किया, लेकिन इतना बड़ा इन्फ्लक्स जब आया तो जो अफ़गान गवर्नमेंट थी वो इस काबिल नहीं थी कि वो इतने ज़्यादा रिफ्यूजीज़ को वहाँ पे जगह दे सके या फिर उनको सपोर्ट कर सके। लिहाजा उन्होंने अपने बॉर्डर्स जो है वो बंद कर दिए और उसके साथ ही मुसलमानों को बहुत परेशानी हुई। बहुत सारे मुसलमान हिजरत मूवमेंट में मारे गए थे और क्योंकि वो ना तो अफ़गानिस्तान के बॉर्डर्स बंद थे, ना वो वहाँ जा सकते थे और ना वो वापस जो है वो इंडिया सब कॉन्टिनेंट में आ सकते थे। तो हिजरत मूवमेंट जो थे वो भी फेल साबित हुआ और मुसलमान जो है इसमें बहुत सारे शहीद हो गए। फिर मोपला अपराइजिंग क्या था? ये अरब मुस्लिम्स थे और साउथ इंडिया में थे ये सारे मुस्लिम्स, और इन्होंने भी khilafat movement में हिस्सा लिया और गवर्नमेंट के अगेंस्ट यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट उठे, प्रोटेस्ट किया। और उस प्रोटेस्ट के नतीजे में जो पुलिस है इन्होंने बहुत सारे इन अरब मुस्लिम्स को, इन मोपलास को अरेस्ट भी किया था और तकरीबन 400 को मार भी दिया था। और ये पुलिस ऑफिसर्स जो थे वो बेसिकली वो ही थे जो जिनमें ब्रिटिश ऑफिसर्स भी थे और कुछ वो इंडियन ऑफिसर्स जो ब्रिटिश के अंदर काम करते थे। तो लिहाजा इन्होंने मोपलास ने क्या किया कि ब्रिटिश ऑफिसर से बदला लेने के लिए फिर बहुत सारे ब्रिटिश ऑफिसर्स को भी ज़बह कर दिया था। न सिर्फ ये बल्कि उन्होंने वो जेल गए और जेल में जो उनके कैद साथी थे उनको भी वहाँ से छुड़वाया और गुरीला वॉर शुरू कर दी गवर्नमेंट और हिंदुओं के अगेंस्ट। अब इसमें क्या था कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थे उन्होंने दोबारा से उन मोपलास को से बदला लेने के लिए उनको अरेस्ट किया और वो उनको जो ट्रेन है उनमें डाल देते थे, जहाँ पे वो ट्रेन्स जो सामानों को लाने ले जाने में यूज़ होते हैं उन ट्रेन्स में कंपार्टमेंट में उनको बंद कर देते थे। और फिर उन वो ट्रेन जब तक अपनी डेस्टिनेशन में पहुंचता था उस वक्त तक जो वहाँ बंद डब्बों में लोग थे वो सफोकेशन से यानी दम घुटने की वजह से उनकी डेथ हो जाती थी। तो इस तरह से उन्होंने मुसलमानों पे बहुत ज़्यादा जुल्म किए थे और इस इंसिडेंट को हम मोपला अपराइजिंग 1921 कहते हैं। फिर चौरा चौरी इंसिडेंट हुआ। ये क्या था बेसिकली कि खिलाफत लीडर्स जो थे, अली ब्रदर्स हो गए और बाकी मुस्लिम लीग के प्रोमिनेंट लीडर्स, उनको गवर्नमेंट ने अरेस्ट कर दिया था। उनको अरेस्ट करने के बाद जो मूवमेंट थी उसकी लीडरशिप गांधी के हाथ में आ गई थी, क्योंकि मुसलमानों को बज़ाहिर लगता था कि गांधी उनके साथ इस मूवमेंट में शरीक है और जबकि गांधी ऐसा कुछ भी नहीं था। जब उसको इस मूवमेंट की लीडरशिप मिली तो इस मूवमेंट को सपोर्ट करने की बजाय उसने इस मूवमेंट को और भी ज़्यादा वीक कर दिया था, क्योंकि he was simply using this movement as an instrument for the attainment of Swaraj, क्योंकि वो तो सिर्फ इसको अपने सेल्फ रूल के मूवमेंट को बूस्टअप करने के लिए यूज़ कर रहा था। लिहाजा जब चौरा चौरी इंसिडेंट हुआ, इस इंसिडेंट में क्या था कि फ़र्रुखाबाद डिस्ट्रिक्ट में छोटा सा टाउन था, उस टाउन का नाम है चुरी चौरा चुरी, और वहाँ पे जो गवर्नमेंट है उनके अगेंस्ट प्रोटेस्ट हुआ फिफ्थ फरवरी को, और लोगों ने प्रोटेस्ट किया कि हम टैक्स नहीं पे करेंगे, और वो एक तरह से प्रेशर डाल रहे थे कि किसी तरह से वो जो उनके लीडर्स जिनको अरेस्ट किया गया उनको छुड़वा सकें। तो पुलिस ने जो है उनको डिस्पर्स करने की कोशिश की, जिसके वजह से वो जो प्रोटेस्टर्स थे उन्होंने पुलिस स्टेशन को आग लगा दी और 22 तक पुलिस जो है वो उधर ही जल के ज़िंदा जल गए थे। अब इस इंसिडेंट के बाद गांधी ने क्या किया कि इस मूवमेंट को ख़त्म कर दिया और ख़ुद को पुलिस के हवाले कर दिया। अब इस चीज़ ने मुसलमानों को बहुत परेशान कर दिया था, क्योंकि वो जो उनका स्ट्रगल था 1919 से अपनी खिलाफत को बचाने के लिए, उस स्ट्रगल पे गांधी ने पानी फेर दिया था और मुसलमानों को एक दफ़ा फिर ये झटका लगा था कि अभी भी हिंदू उनके साथ लॉयल नहीं थे, हिंदू अभी भी उनको अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर रहे थे और जो lacknow Pact हुआ था, जो इनके बीच में यूनिटी थी, वो इधर ही ख़त्म हो गई। और फिर वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो था वो एक हम कह सकते हैं कि गांधी ने, क्योंकि जब उसने मूवमेंट ही ख़त्म कर दी और ख़ुद को पुलिस के हवाले कर दिया था, तो khilafat movement जो थी वो उसने एक तरह से वो मूवमेंट वीक हो गई और जो मुस्लिम्स थे अब उनके पास कोई लीडरशिप नहीं थी इस मूवमेंट को आगे लेकर जाने में। तो इस तरह से एंड हो गया खिलाफत का भी और khilafat movement का भी। अब एंड किस तरह से हुआ कि मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क जो थे उन्होंने वो उस वक्त जो ऑटमन एम्पायर थी, उस ऑटमन एम्पायर की जो आर्मी थी उसके वो जर्नैल थे और उन्होंने ख़ुद टर्किश सल्तनत अब्दुल मजीद को जो है उन्होंने इस ओहदे से फ़ारिग करवा दिया और ख़ुद को जो है वो प्रेसिडेंट बना दिया तुर्की का और ऐलान कर दिया कि जो खिलाफत इंस्टीट्यूशन है वो उसको ख़त्म कर रहे हैं। तो एक तो सब कॉन्टिनेंट में जो सब मुस्लिम्स उठे थे अपने खिलाफत को बचाने के लिए, एक उस मूवमेंट को एंड में गांधी ने ख़त्म कर दिया और उसके बाद जो है वो टर्की के जो जर्नैल थे, उन्होंने भी khilafat movement को ख़त्म करने का ऐलान कर दिया था। इस तरह से khilafat movement फ़ेल हो गई। अब reasons of failure of the Khilafat movement, सबसे पहले रीज़न कि गवर्नमेंट ने तमाम इम्पोर्टेंट लीडर्स को अरेस्ट कर दिया था और जिसकी वजह से मूवमेंट बहुत मुतासर हुई। मुसलमानों को कोई लीडरशिप नहीं थी जो उसको लीड कर सकती। फिर Gandhi's action of calling off the movement at the time when the government was about to give some concession, यानी गांधी ने उस वक्त इस मूवमेंट को ख़त्म किया जब गवर्नमेंट अच्छी खासी प्रेशर में आ चुकी थी और वो कंसेशन देने के लिए राज़ी थी। उस वक्त ही गांधी ने इस मूवमेंट को ख़त्म कर दिया। फिर Hindu Muslim unity proved a futile exercise, यानी अब तक हम जो हिस्ट्री के इवेंट्स पढ़ रहे हैं तो हमने देखा है कि हिंदू जो थे वो मुसलमानों के साथ कभी भी लॉयल नहीं थे और यहाँ पे भी जो 1916 में पैक्ट हुआ था, आठ साल तक रहा था, तो वो यूनिटी भी एक मतलब बेस पे थी, यानी बस कांग्रेस चाहते थे कि वो मुसलमानों के साथ मिल के जो अंग्रेज़ हैं उनको सब कॉन्टिनेंट से बाहर निकाल सके और सिर्फ इसी वजह से वो मुसलमानों के साथ उन्होंने हाथ मिलाया था। तो लिहाजा यहाँ khilafat movement को जो फेलियर है उसमें एक रीज़न ये भी है कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो थी वो कोई रियल यूनिटी नहीं थी, यानी अभी भी हिंदू जो थे वो मुसलमानों के लिए लॉयल नहीं थे। फिर जो तुर्की की ग्रैंड नेशनल असम्बली है उस उसके जो लीडर थे मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क, उन्होंने इंस्टीट्यूशन को, खिलाफत इंस्टीट्यूशन के अबॉलिश कर दिया। ये भी एक बड़ी वजह बनी khilafat movement की फेलियर की और बाद में उन्होंने ख़ुद को तुर्की का पहला प्रेसिडेंट भी डिक्लेयर कर लिया था। इफ़ेक्ट्स ऑफ khilafat movement पढ़ें तो बज़ाहिर khilafat movement एक फेलियर साबित हुआ था, फेल हो गया था। जो इसका ऑब्जेक्टिव था खिलाफत इंस्टीट्यूशन को प्रिजर्व करने का वो पूरा नहीं हुआ, लेकिन इसके बहुत फार रीचिंग Impacts थे सब कॉन्टिनेंट में और उन Impacts को हम वन बाय वन पढ़ते हैं। सबसे पहले तो khilafat movement ने डायनामिक लीडरशिप दी मुसलमानों को, क्योंकि पहली बार मुसलमानों ने इतनी बड़ी तादाद में एक होकर कोई मूवमेंट चलाई थी किसी डायनामिक लीडरशिप के अंडर। तो khilafat movement ने एक तो उनको डायनामिक लीडरशिप दी। दूसरा, मुसलमानों को पहली दफ़ा पता चला या हम कह सकते हैं कि पहली बार मुसलमान जो थे वो समझ गए थे कि मूवमेंट कैसे करते हैं। अगर हम एक साथ मिल जाएं, अगर हम में यूनिटी हो तो फिर हमें हिंदुओं की भी ज़रूरत नहीं है और हम अपने डिमांड्स को पूरा कर सकते हैं। हम इस तरह से मूवमेंट्स जो है वो उनको ऑर्गेनाइज्ड कर सकते हैं। और दूसरा जो उनमें रिलीजियस एंथुसियाज़म था वो भी आगे आ गया था, यानी मुसलमानों को एक चीज़ ये भी क्लियर हो गई थी कि वो रिलीजन के लिए भी इकट्ठे हो सकते हैं। वो इस्लाम के नाम पे अगर एक यूनिटी में आ जाएं और इस तरह से प्रोटेस्ट करें तो वो बहुत सारे सक्सेसफुल मूवमेंट्स भी ऑर्गेनाइज्ड कर सकते हैं। फिर उलमा का भी बहुत रोल था इस मूवमेंट में, उन्होंने भी बहुत ऑर्गेनाइज्ड लीडरशिप दी थी मुसलमानों को और ऐसा पहली दफ़ा सब कॉन्टिनेंट की हिस्ट्री में हुआ था कि मुसलमान जो थे वो रिलीजियस और पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स को उन्होंने मर्ज किया और उसके लिए वो उठे, यानी उनका रिलीजियस ऑब्जेक्टिव भी था, वो अपने रिलीजन को, अपने खिलाफत को भी बचा रहे थे और उनका पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव भी था ये। तो पहली दफ़ा उन्होंने अपने रिलीजियस और पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव को आ, के लिए कोई मूवमेंट जो है वो इनिशिएट की थी। फिर Khilafat movement play effective role in eliminating an un Islamic trends and concepts from the religion and politics. यानी इसमें इसका एक इफ़ेक्ट ये भी है कि उस वक्त जितने अन इस्लामिक ट्रेंड्स आ चुके थे उनको भी khilafat movement ने बहुत हद तक जो है उसके इन्फ्लुएंस को ख़त्म कर दिया, मुसलमानों की रिलीजन से भी, मुसलमानों की पॉलिटिक्स से भी। हाँ, एक चीज़ है कि khilafat movement की वजह से जो मुसलमानों के इकोनॉमिक ग्रीवियंसेस थे वो और भी ज़्यादा बढ़ गए थे, क्योंकि हिजरत मूवमेंट में मुसलमानों बहुत तादाद में वहाँ पे शहीद भी हुए थे जब अफ़गान ने उन पे बॉर्डर बंद कर दिया था अफ़गान गवर्नमेंट ने, और उन्होंने अपना माल घर सब कुछ बेच के वो हिजरत की थी। लिहाजा ना तो वो अफ़गान पहुँच सके अफ़गानिस्तान और ना वो वापस सब कॉन्टिनेंट आ सके। तो जो इकोनॉमिक ग्रीवियंसेस था मुसलमानों का वो इस मूवमेंट में और भी ज़्यादा बढ़ गया था। लेकिन इस मूवमेंट के बहुत सारे जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं उसमें sense of concern among the Muslims about their national interest, यानी पहली दफ़ा मुसलमानों में ये सेंस भी आ गया था कि वो अपने इंटरेस्ट्स के लिए इस तरह की मूवमेंट्स भी कर सकते हैं, इस तरह की मूवमेंट भी ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। फिर एक दफ़ा फिर से khilafat movement ने मुसलमानों को एक चीज़ क्लियर कर दी थी कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी जो है वो आ, कभी नहीं हो सकती, ये एक फ़ेक आइडिया है। अगर कभी हिंदू मिल भी जाते हैं मुसलमानों के साथ तो वो सिर्फ अपने मफाद के लिए मिलते हैं। फिर गांधी की बात हम करें कि गांधी ने जब इस उस मूवमेंट की लीडरशिप इसको मिली तो उसके साथ ही इसने उस मूवमेंट की जड़ जड़ से ही उस मूवमेंट को ख़त्म कर दिया, यानी उस मूवमेंट को इसने अबॉलिश कर दिया, ख़ुद को पुलिस के हवाले कर दिया। और इस मूवमेंट ने फिर असल में मुसलमानों को ये बताया कि अपने इंटरेस्ट के लिए वो किसी और पे डिपेंड ना करें, बल्कि अपने इंटरेस्ट के लिए वो ख़ुद एक दूसरे के साथ अगर उनमें यूनिटी हो और एक अच्छी लीडरशिप हो तो मुसलमान जो है वो अपने तमाम जायज़ डिमांड्स को मनवा सकते हैं और इसके लिए उनको किसी की सपोर्ट की, किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है। मुसलमानों को डिपेंड नहीं होना चाहिए किसी पे।
और जो टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट है, khilafat movement ने इस कॉन्सेप्ट को भी बहुत स्ट्रेंथन कर दिया था। और क्यों? क्योंकि मुसलमान जान चुके थे कि उनको पहले से भी इस चीज़ का पता था कि सब कॉन्टिनेंट में दो अलग अलग नेशंस हैं, लेकिन khilafat movement के बाद और फिर जो गांधी ने एंड में उनके साथ किया, उससे एक चीज़ क्लियर हो गई थी कि हिंदू जो है वो एक अलग नेशन है, मुस्लिम एक अलग नेशन है, मुस्लिम का एक अपना रिलीजन है और वो अपने रिलीजन के ख़ुद ज़िम्मेदार हैं, वो अपने रिलीजन को ख़ुद प्रोटेक्ट करेंगे, अपने जो नेशनल इंटरेस्ट हैं उनको वो ख़ुद उनकी प्रोटेक्शन करेंगे। लिहाजा एक तो टू नेशन थ्योरी का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत अहम है और khilafat movement ने उसको बहुत स्ट्रेंथन किया और उसके साथ वही two nation theory basically establishment of Pakistan में उसका फिर बहुत अहम रोल है। और इस मूवमेंट ने मुसलमानों को बताया कि वो किस तरह से कौन से टैक्टिक्स यूज़ करके अपने नेशनल इंटरेस्ट को अचीव कर सकते हैं, अपने डिमांड्स जो हैं वो मनवा सकते हैं, क्योंकि इससे पहले तक उन्होंने ऐसी कोई भी मूवमेंट जो है वो नहीं की थी। इतनी पूरी कंट्री वाइड इतनी बड़ी पैमाने पे उन्होंने कोई मूवमेंट इससे पहले नहीं की। तो बज़ाहिर वो मूवमेंट जो फेल थी उसके बहुत पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स थे सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स पे। कंक्लूजन पे आते हैं तो कंक्लूजन में हम कहते हैं कि जो प्राइम पर्पस था वो था mass awakening and political consciousness of the Muslims of the India. ने khilafat movement जो एक फेलियर साबित हुई थी, लेकिन उसके बहुत पॉजिटिव इफ़ेक्ट थे। मुसलमान जो है वो पॉलिटिकली रिलीजियसली ज़्यादा कॉन्शियस हो गए थे और उनमें ज़्यादा अवेयरनेस आ गई थी। और इसके अलावा मुसलमान जो है वो रिलीजियस तौर पे भी और पॉलिटिकल तौर पे भी ना उनमें यूनिटी आ गई थी और उनको ये एहसास होने लगा था कि वो तमाम मुसलमान जो है वो अपने रिलीजन के लिए भी इस तरह इकट्ठे होके कोई प्रोटेस्ट कर सकते हैं। तो इनमें रिलीजियस कोहेशन और पॉलिटिकल कोहेशन आ चुका था। इसके अलावा मुसलमानों को एक चीज़ सिखा दी गई थी khilafat movement में कि if they want to survive with dignity they must have to rely upon their own strength and have to chalk out their political destiny. यानी वो अगर चाहते हैं कि वो एक इज़्ज़तदार तरीके से ज़िंदगी गुजारे तो मुसलमानों को चाहिए कि वो अपने स्ट्रेंथ पे रिलाई करे, वो किसी पे डिपेंड ना हो। जैसे khilafat movement में वो खुश थे कि गांधी उनको सपोर्ट कर रहा है, लेकिन एंड में जब उनको कुछ अपनी मूवमेंट से मिलने वाला था, अपना ऑब्जेक्टिव के करीब थे, तो गांधी ने एंड टाइम पे जो है वो उस मूवमेंट को ख़त्म कर दिया। लिहाजा इस मूवमेंट ने उनको सिखाया कि अगर आप ख़ुद आपस में आपकी यूनिटी हो तो आराम से अपने पॉलिटिकल डेस्टिनेशन को आप अचीव कर सकते हो। और इस तरह से जो उनकी पॉलिटिकल डेस्टिनेशन थी, यानी एक सेपरेट होमलैंड की जो डेस्टिनेशन थी, उसको अचीव करने में khilafat movement का बहुत बड़ा हाथ था, क्योंकि इंडिपेंडेंस ऑफ पाकिस्तान में फिर जितनी मूवमेंट्स हुई वो बेसिकली वो मूवमेंट्स जो थी उनकी बुनियाद khilafat movement थी। यानी khilafat movement ने ही एक बेस बनाई, एक डायनामिक लीडरशिप दी और मुसलमानों को वो तमाम तरीके सिखाए कि वो किस तरह से यूनाइट होके जो है वो अपने इंटरेस्ट को अचीव कर सकते हैं। So this is all about Khilafat Movement. अभी कुछ पास पेपर के क्वेश्चंस हैं। Trace the course of Khilafat Movement and assess its significance for the development of Muslim nationalism. तो हम ये इस चीज़ को डिस्कस कर चुके हैं इसके इफ़ेक्ट्स में भी कि किस तरह से मुस्लिम जो है वो सेंस ऑफ नेशनलिज्म डेवलप हो गया था khilafat movement की वजह से। फिर Khilafat Movement was emotional movement, तो यस आप कह सकते हो कि ये इमोशनल मूवमेंट है क्योंकि जो मुस्लिम्स थे वो इमोशनली अटैच थे तुर्की के साथ, सल्तनत उस्मानिया के साथ और अपने खिलाफत के साथ, तो इसको आप समहाउ इमोशनल मूवमेंट कह सकते हो। फिर Impacts of Khilafat Movement on Indian Muslim, तो इसके Impacts अभी हमने पढ़े थे कि जो सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स थे उन पे क्या Impacts थे कि एक तो सेंस ऑफ नेशनलिज्म आया और इनको लीडरशिप मिली और इनको तरीका आया कि किस तरह से मूवमेंट्स करते हैं, इनको कैसे ऑर्गेनाइज्ड किया जाता है और उनके बेसिस पे फिर इन्होंने जो इंडिपेंडेंट स्ट्रगल था पाकिस्तान के लिए वो स्टार्ट किया। तो ये तमाम जो है वो khilafat movement के Impacts में आते हैं। Thank you so much.